अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक ठाक होंगे और सभी अपनी फैमिलीज़ के साथ बेहद खुश होंगे। तो चलिए जी आज की हम लोग रेसिपी स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम लोग बनाने वाले हैं बहुत ही ईजी और बहुत ही झटपट dum aloo. तो चलिए जी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जी हम लोगों ने ले लेना है पैन और उसके अंदर हम लोगों ने डाल लेना है कुकिंग ऑयल। जैसे ही ऑयल गर्म हो जाएगा इसके अंदर हम लोगों ने शामिल कर देने हैं आलू। आप चाहें तो बेबी पोटैटोज़ भी इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी कि जो छोटे साइज़ का आलू होता है वो। मेरे पास बड़ा आलू था तो मैंने उसको स्लाइसेस में कट कर लिया, वो हम लोग डाल देंगे, ठीक है। इसको अब हम लोगों ने अच्छे से फ्राई कर लेना है तब तक जब तक कि जो आलू है वो सॉफ्ट ना हो जाए, गल ना जाए। जी व्यूवर्स, यहाँ पे आलूओं को फ्राई होते हुए ऑलमोस्ट दस मिनट हो गए हैं। ये देखें किस तरह का गोल्डन ब्राउन कलर आ चुका है और जो आलू हैं वो अच्छे से गल चुके हैं। ये देखें हम लोगों ने चेक भी कर लिया है। इस पॉइंट पे हम लोगों ने सारे ही आलूओं को बाहर निकाल लेना है और जो है स्टोव वो ऑफ़ कर देना है। अब जी हम लोगों ने पैन में सिर्फ उतना ही ऑयल रखना है जिसकी हमें ज़रूरत होगी। अब हम लोगों ने इसमें शामिल कर लेनी है एक रफली चॉप की हुई प्याज, साथ ही साथ हम इसमें शामिल कर देंगे लहसुन अदरक, ठीक है। मैंने यहाँ पे पेस्ट बना लिया, आप लोग चाहें तो साबित भी शामिल कर सकते हैं। अब हम लोगों ने इसको सिर्फ चार से पाँच मिनट के लिए अच्छे से फ्राई कर लेना है, इस हद तक जो प्याज है उसका कलर चेंज हो जाए। यहाँ पे प्याज का कलर कुछ चेंज हो गया था। अब हम लोगों ने इसके अंदर शामिल कर देने हैं दो टमाटर, ठीक है। यहाँ मैंने फ्रीज लिए हैं, आप लोगों के पास ताज़ा हो तो आप ताज़ा इस्तेमाल कर लें। अब मज़ीद हम लोगों ने थोड़ा सा इसमें पानी डाल के अच्छे से इसको गला लेना है, ठीक है, सिर्फ चार से पाँच मिनट के लिए। यहाँ पे जी इसका कलर अच्छे से चेंज हो गया है, प्याज टमाटर जो हैं वो अच्छे से गल गए हैं। अब हम लोगों ने सारे ही प्याज और टमाटर को यहाँ से निकाल लेना है और इसको कर लेना है ग्राइंड। जी तो अब हम लोगों ने ले लेना है सेम पैन और उसके अंदर हम लोगों ने ले लेने हैं कुछ खड़े मसाले जो कि कुछ यूँ हैं। वन टेबल स्पून ज़ीरा, एक सब्ज़ इलायची और छः से सात काली मिर्चें। थोड़ा सा हम लोगों ने इसको भून लेना है सिर्फ एक से दो मिनट के लिए। अब बारी आती है इसमें पेस्ट शामिल करने की, जो हम लोगों ने प्याज टमाटर और लहसुन अदरक का प्रिपेयर किया था वो। इस पॉइंट पे हम लोगों ने कोई भी पानी नहीं डालना, ठीक है। जितना भी पेस्ट होगा कोशिश करिएगा कि वो हम लोग पैन में शिफ्ट कर लें। अब हमने इसमें डालने हैं कुछ घर के मसाले जो कि कुछ यूँ हैं। थोड़ी सी हल्दी, हाफ़ टी स्पून हम इसमें शामिल करेंगे लाल मिर्चों का पाउडर, वन टीस्पून इसमें जाएगा धनिया पाउडर और हाफ़ टी स्पून ही हम इसमें शामिल कर देंगे नमक। इन सारे ही इंग्रेडिएंट्स को हम लोगों ने अच्छे से मिक्स कर लेना है और इसका एक बेहतरीन सा मसाला बना लेना है। मज़ीद हम लोगों ने इसको तीन मिनट के लिए मीडियम टू लो फ्लेम पे ढक के रख देना है।
यहाँ पे तीन मिनट पूरे हो गए थे। अब हम लोगों ने लिड हटा लेना है। एक दफ़ा इसको मिक्स करना है और फिर बारीक कटी हुई दो सब्ज़ मिर्चें डाल के हम लोगों ने फिर से ढक्कन ढक देना है फॉर अराउंड वन मिनट। यहाँ पे एक मिनट पूरा हो गया था, लिड हम लोगों ने फिर हटा लेना है और अब हम लोगों ने इसमें शामिल करना है पानी। जो हम लोगों का ब्लेंडर था उसमें थोड़ा बहुत मटेरियल बच गया था, तो उसी के अंदर हम लोगों ने पानी शामिल करना है। उसको अच्छे से शेक कर लेना है और फिर हम लोगों ने सारा का सारा पानी इसके अंदर शामिल कर देना है। यह अराउंड टू ग्लास के करीब पानी है, ठीक है, वो हम लोगों ने इसमें डाल लेना है। अब जी हम लोगों ने इसके अंदर वन बाय वन आलू शामिल कर लेने हैं जिनको हम लोगों ने पहले से फ्राई करके रखा हुआ था और हम लोगों ने इसको ढक के रख देना है पंद्रह मिनट के लिए बिल्कुल धीमी आंच पर। यहाँ पे जी पंद्रह मिनट पूरे हो गए थे। सालन जो है वो अच्छे से प्रिपेयर हो चुका है, ऑयल आ चुका है, ठीक है। आलू जो थे वो प्रॉपर तरीके से गल चुके थे। अब हमने इसको कर लेना है डिश आउट और हम इसको करेंगे इंजॉय। जी व्यूवर्स, ये है हमारी डिश की कंप्लीट एंड फाइनल लुक। आप लोग भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, इंशाल्लाह you will going to love this recipe. बहुत ही ईजी है और डेली रूटीन का सालन है, ठीक है। हम मिलेंगे इंशाल्लाह एक नई वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ, एक नई इकोनॉमिकल रेसिपी के साथ। तब तक मुझे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मुझे अपनी दुआ में याद रखिएगा। टिल then, अल्लाह हाफिज़।